जब आपके घर में कोई सब्ज़ी ना हो या फिर आपको समझ में नहीं आ रहा हो कि आज कौन सी सब्ज़ी बनाई जाए तो इस टाइप की एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिए। तो सबसे पहले एक कढ़ाई में मैंने पानी गर्म करने के लिए रखा था। जैसे ही पानी गर्म हो जाता है, यहाँ पे 50 ग्राम जितने काजू को ऐड कर लेना है और एक मैंने प्याज ऐड किया है फाइनली स्लाइस करके। वैसे आप मोटा मोटा भी रख सकते हैं प्याज को, क्योंकि इवेंचुअली तो हमें इसका पेस्ट ही बना लेना है। तो 10 से 15 मिनट के लिए इसको आराम से भीगने देंगे और इसका इस तरीके से पानी निकाल के एक हम मिक्सर ग्राइंडर के जार में इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो ये सब यहाँ पे अच्छे से भीग चुके हैं। अभी इनका पेस्ट बनाने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। अगर आपको ज़रूरत लगे तो थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हैं और इस तरीके से आराम से पेस्ट बना लेना है। सेम कढ़ाई में पानी को साफ़ कर लिया था मैंने एंड यहाँ पे ऐड किया है थोड़ा सा ऑयल और साथ ही में मैंने थोड़े से काजू यहाँ पे लिए हैं और इनको हमें सौते कर लेना है। वैसे आप तेल के बदले ना घी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से हल्का सा सुनहरा रंग आ जाए तभी हमें इसे निकाल लेना है एक बर्तन में और इसे साइड पे रख देना है। सेम कढ़ाई में हल्का सा ऑयल डाल के मैंने थोड़ा सा ज़ीरा ऐड किया है एंड थोड़े से खड़े मसाले यहाँ पे ऐड किए हैं एंड साथ ही में इसमें ऐड कर लेना है एक बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज के अच्छे से यहाँ पे सौते कर लेना है जब तक कि इसमें ना गोल्डन कलर सा थोड़ा सा आ जाए और उसी के साथ यहाँ पे ऐड कर देना है एक बड़ा चम्मच अदरक और लहसुन का पेस्ट। आप साथ में हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर नहीं किया है। एंड अच्छे से यहाँ पे गोल्डन ब्राउन हो जाए तभी यहाँ पे मैंने एक टमाटर को अच्छे से चॉप कर लिया था और ऐड किया है। साथ ही में इसमें सॉल्ट डाल लेना है एंड अच्छे से सबको मिक्स कर लेना है और ताकि इसके वजह से ना टमाटोज़ अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। वैसे यहाँ पे मैंने बड़ा वाला टमाटो यूज़ किया है, आप चाहें तो दो मीडियम भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़े से मसाले ऐड कर लेते हैं, जैसे कि हल्दी या मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा कोरिएंडर पाउडर और इन सबको अच्छे से सौते कर लेना है तेल में। इस स्टेज पे आप थोड़ा सा किचन किंग का मसाला भी यूज़ कर सकते हैं, उससे भी काफ़ी बढ़िया सा टेस्ट आता है। एंड सबको अच्छे से सौते करने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे पानी का ऐड कर लेना है। तो इस तरीके से ना मैंने आठ से दस मिनट के लिए इसे ढक के कवर करके मैंने पका लिया था और ताकि तेल इसमें से ना रिलीज़ हो जाए। मसाला अच्छे तरीके से यहाँ पर भुन चुका है, आप देख सकते हैं हल्का हल्का ऑयल भी रिलीज़ होने लगा है। आप चाहें तो बीच बीच में थोड़ा सा पानी वगैरह डाल के कंसिस्टेंसी एडजस्ट कर सकते हैं। थोड़ा सा किचन किंग मसाला अभी ऐड किया है मैंने, जो कि मैं पहले ऐड करना भूल गई थी, इसलिए मैंने आपको पहले ही बता दिया था। एंड यहाँ पे मैंने सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लिया है। जो हमने प्याज और काजू का पेस्ट बनाया था वो इस स्टेज पे हमें ऐड कर लेना है और इसको भी अच्छे से भून लेना है। वैसे तो ये पका हुआ है, लेकिन फिर भी थोड़ा सा हम इसे सौते करेंगे ताकि फ्लेवर और ज़्यादा एनहांस हो जाए। मीडियम फ्लेम पे इसको भी हमें अच्छे से मिक्स करके चला लेना है एंड सब कुछ अच्छी तरीके से बिल्कुल बढ़िया तरीके से मिक्स कर लेना है। एंड जार में भी जो पानी बाकी था ना उसको भी मैंने सारा का सारा मिला के यहाँ पे ऐड कर लिया है ताकि उसमें बिल्कुल भी वेस्टेज ना हो।
तो इस तरीके से मैंने पानी यहाँ पे ऐड कर दिया था, इसी का जो बचा हुआ था, वैसे आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको ज़रूरत लग रही है तो। यहाँ पे सब कुछ अच्छे से यहाँ पे मिक्स हो चुका है। ढककर सब कुछ अच्छी तरीके से एक से दो मिनट के लिए ऑयल रिलीज़ होने तक हमें पकने देना है। यहाँ पे मैंने ढक्कन खोल लिया है और अभी यहाँ पे ऐड कर देना है जो हमने काजू को सौते किया था ना। हल्की सी चीनी आधा चम्मच के करीब और थोड़ा सा यहाँ पर कसूरी मेथी को मैंने बारीक सा इस तरीके से ऐड कर लिया है पाउडर उसका। और फ्रेश क्रीम यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ, लेकिन आप घर की ताज़ी मलाई भी यूज़ कर सकते हैं इसके बदले। इस स्टेप को आप स्किप मत कीजिएगा क्योंकि इसकी वजह से काफ़ी अच्छे से क्रीमीनेस आती है इस सब्ज़ी में, तो आप ज़रूर ऐड कीजिएगा कोई भी क्रीम। और सबसे आखिर में इसमें ऐड कर लेना है फ्रेश धनिया एंड साथ ही में थोड़ा सा ना यहाँ पे मैंने बटर भी ऐड किया है। वैसे मैंने स्कूल पैक यूज़ किया है, आप एक चम्मच के करीब यहाँ पे बटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। वैसे तो ऑप्शनल है, लेकिन अगर आपको रेसिपी में चार चाँद लगाने हैं ना तो इसको डेफिनेटली आपको ना ऐड करना चाहिए। बटर अगर नहीं पसंद तो इसके बदले आप घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमारी बहुत ही टेस्टी एकदम मसालेदार काजू करी की रेसिपी बिल्कुल तैयार हो चुकी है यहाँ पे। मेरे घर में तो सबको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई थी और एक बार आप भी बनाकर देखिए, I am so sure आपके घर में सबको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए आपका बहुत सारा thank you. ऐसी और चीज़ों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। जय श्री गणेश।